नागपूर के मानकापूर पुलीस टेशन अंतरगत घर में सेंधमारी करने का मामला सामने आया है आरोपी को पुलीस ने हिरासत में ले लिया है आरोपी द्वरा किये गए मानकापूर के आठ, कोराडी के तीन और जरीपटका के दो ऐसे कुल 12 गुनों की शिनाक्त की गई है जिसमें 2,85,650 रुपयों का माल जब किया गया है मानकापूर पुलीस टेशन के अंतरगत एक बड़ा खुला सा सामने आया है जिसमें कार्चोरियों का परदाफाश हुआ है बारा सेंदमारी की घटनाओं के माध्यम से जब तक इववे माल में सोने चांदी के बरतन, मोबाइल, किम्ती घडिया और एक्टिवा गाडी का समावेश है साथी साथ पुलीस ने आरूपी 33 वर्षिय निलेश सुधाकर पुर्षत तमवार से सेंद के लिए इस्थिमाल किये जाने वाले आउजार भी बरामत किये है निलेश बल्लार्षा चंद्रपूर का रहने वाला है वह पाटन साउंगे में वानखिडे के घर पर किराय से रहता था पुलीस रिकॉर्ड के मुताबिक आरूपी के नाम पर बल्लार्षा में 19 और नागपूर में 10 ऐसे कुल मिलाकर 29 आरूप है इन में से 12 अपरादी की शिनाक्त की गई है इस कारवाई में CP सर, अपर पुलिस आयुक्त रेड़ी सर, DCP संदिप बकाले, ACP 22 कर मेडम और DB टीम का समाविश था जिस परिसर में सेन्मारी की गई वहाँ परिसर निर्जन है वहाँ किसी भी क्षेत्र में CCTV नहीं थे इस कारण से आरूपी दिन में ही रेके करता और रात में घटना को अंजाम देता था पुलिस ने मिली हुई जानकरी पर काम करते हुए तांतरी की साधनों की मदच से आरूपी का पता लगया त्याला आमें चेक केल असता तेचा गाडी वगरे मदे पुर्ण घरपोडी से साहित्य मिला न एकुन घरपोडी से साहित्य वक्ता तो त्याला विचार्पुस वादिक विचार्पुस करून तेचा करन आप्ता परियंत टोटल दोन लाख 15615 सुरुपयाचा मुद्धिमाल सोने सांधी सांधी चे भंडे मोबाइल आणी महागडा किमती चे घड़ाड असा एकुन दोन लाख 15615 सुरुपयाचा मुद्धिमाल जब्त करना तालेला है तेचा वर चंद्रपुर बल्लार सा याठीकानी 21 गुनी आहेत आणी नाकपुर शहराचा सुद्धा यापुर विचे एकुन दहा असे 31 गुनी दाखलायत रेकॉर्ड वरील तो आरोती एकड़े अपला मानकापुर मदे कीती गुने दाखलायत रेकुर्ड शहराचा मुद्धिमाल जब्त करना तालेला है अधनी की तकलीफ को तो समझो बहार बहार उठो बैठो उठो बैठो जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं तकलीफ बवासिर की है बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयरुवेद तथा आधनिक लेजर से उपचार अभ्यूदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महापुष्प सोसाइटी शताबदी नगर चौक से मनीशनगर रोड नागपूर काल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com